हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Mohammad Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. PET 2022 के लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुके हैं और फॉर्म कैसे भरना है इस पर मैंने वीडियो बना दिया है। इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करिए और हमारा वीडियो देखकर आप अपना फॉर्म भर लीजिए। उत्तर प्रदेश में समूह ग की भर्तियों में द्विस्तरीय परीक्षा प्रणाली लागू हो गई है, यानी कि पहले आपको पेट की परीक्षा देनी ही होगी। यदि आप चाहते हैं UPSSSC से निकलने वाली किसी भी भर्ती में आप आवेदन कर सकें तो पहले आपको पेट के लिए आवेदन करना है, पेट की परीक्षा देनी है, पेट में अच्छा स्कोर करना है। आपका जो स्कोर कार्ड है पेट का वो एक साल के लिए ही मान्य रहेगा। जो पिछला पेट हुआ था 2021 वाला वो 27 अक्टूबर 2022 तक मान्य है और उसके बाद ये एक्सपायर हो जाएगा। तब तक 2022 पेट का रिजल्ट आ जाएगा और फिर 2022 पेट का जो सर्टिफिकेट है ये अगले एक सालों के लिए मान्य रहेगा। हालांकि काफ़ी कम वैधता है पेट का, कम से कम तीन साल तो वैधता होनी ही चाहिए। जहां सी टेट और यूपी टेट अब लाइफ टाइम मान्य हो गए हैं, लेकिन पेट हर साल कराया जाएगा। इससे छात्रों का ही नुकसान है, हर बार वो फॉर्म भरेंगे, हर बार फ़ी का पेमेंट करेंगे और परीक्षा वो देंगे। जब तक नौकरी नहीं लग जाती है तब तक परीक्षा देना ही पड़ेगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो फॉर्म भरने की फ़ी है, जनरल ओबीसी के लिए एक सौ पचासी रुपये है, एस सी एस टी के लिए पंचानवे रुपये, दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए पच्चीस रुपये फॉर्म भरने की फ़ी रखी गई है। तो पेट की परीक्षा में शामिल होने के बाद जब भर्तियां आएंगी, जब उसके नोटिफिकेशन आएंगे, तो आपको फिर से उसके लिए आवेदन करना होगा, पच्चीस रुपये का फ़ी पेमेंट करना होगा। सबसे आवेदन लेगा UPSSSC। आप यदि चाहते हैं आवेदन करना तो आप कर सकते हैं, आपके पेट में चाहे जितने भी नंबर हों। उसके बाद जब सबका आवेदन प्राप्त हो जाएगा फिर एक कट ऑफ घोषित किया जाएगा कि इतने नंबर के ऊपर वाले अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा में बैठ पाएंगे। उसके बाद फिर आप अपने बचे हुए फ़ी को पेमेंट करेंगे और एडमिट कार्ड आप डाउनलोड करेंगे। तो ये प्रोसेस होने वाला है। हालांकि PET 2021 के बाद जो भी भर्ती आई वो आज तक कंप्लीट नहीं हो पाई, कोई भी एक सिंगल भर्ती पूरी नहीं हो पाई और PET 2022 की तैयारियां अब शुरू हो गई हैं। देख सकते हैं PET 2021 के समय ये न्यूज़ आई थी कि यूपी ट्रिपल एस सी पचास हज़ार पदों पर भर्ती करेगा, ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला। पचास हज़ार, साठ हज़ार, एक लाख तक की खबरें अलग अलग न्यूज़पेपर के माध्यम से दी गई थी। हालांकि कुछ भर्तियां जरूर आई, जैसे कि lekhpal की भर्ती, लेकिन ये भी अभी तक पूरी नहीं हो पाई। अभी तो इसका परीक्षा ही नहीं हुआ है। और भी बहुत सारे इसमें दावे किए गए थे और ये कहा गया था कि पेट के आने के बाद भर्तियाँ जल्दी जल्दी पूरी होंगी, लेकिन पिछले एक साल में तो कोई भर्ती पूरी हो नहीं पाई। उम्मीद है अब कि बहुत सारे नई भर्तियों के विज्ञापन अब देखने को मिलेंगे, चूँकि बहुत सारे पदों का अधियाचन यूपी ट्रिपल एस सी को प्राप्त हो चुका है और अब भर्तियां जल्दी जल्दी पूरी भी करेगा यूपी ट्रिपल एस सी और जो पिछली भर्तियां फंसी हुई हैं उसे भी क्लियर किया जाएगा, ऐसा हमारा मानना है, हमें उम्मीद है। बाकी यूपी ट्रिपल एस सी कैसे करेगा, क्या करेगा, ये तो आगे आने वाले समय में ही पता चलेगा।
बात करें दोस्तों कि किन किन पदों पर भर्तियां भविष्य में देखने को मिलेंगी UPSSSC की तरफ से, तभी दोस्तों दो तीन दिन पहले का ही ये न्यूज़ है। विकास विभाग में रिक्त पदों पर होगी भर्ती और ये ऐलान खुद किया है उप मुख्यमंत्री जी ने। तो डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य जी ने अभी हाल ही में कहा कि जो भी पद रिक्त हैं उसे जल्द से जल्द भरा जाएगा। और इसमें आप देख सकते हैं किन किन पदों की उन्होंने बात की है। इसमें ग्राम विकास अधिकारी की दोस्तों एक नई भर्ती के बारे में इन्होंने बात कही है। साथ ही साथ और भी कुछ पद हैं जिसके बारे में इन्होंने जानकारी दी थी और कहा था कि जल्द ही इन पदों पर भर्ती देखने को मिलेगी। तो दोस्तों VDO की एक और नई भर्ती जल्द ही देखने को मिल सकती है। देख सकते हैं एक और न्यूज़, ग्राम विकास अधिकारी के 2142 पदों पर होगी भर्ती। ये कुछ समय पहले का न्यूज़ है, लेकिन लगभग 2200 पदों का अधियाचन VDO की नई भर्ती का UPSSSC के पास पहुंचा हुआ है। यदि और भी पदों के अधियाचन प्राप्त हो जाते हैं तो एक VDO की भर्ती UPSSSC आगे आने वाले समय में जरूर निकालेगा। 2018 के VDO की भर्ती अभी तक पूरी नहीं हो पाई थी, परीक्षा रद्द हो गया है, उसका दोबारा से एग्ज़ाम कराना है। अभी उसका EXAM DATE भी अनाउंस नहीं हुआ है। जैसे ही 2018 VDO EXAM DATE के संबंध में कोई अपडेट मिलेगी तो आपको सूचना दिया जाएगा। और 2018 VDO वाली भर्ती में पेट का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि वो पुरानी भर्ती है। जिन्होंने भी उसके लिए आवेदन किया था, जब भी उसकी परीक्षा होगी तो आप उसे दे सकती हैं, उसमें पेट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अब आगे जो नए विज्ञापन आएंगे उसमें पेट अनिवार्य हो चुका है। तो VDO की पुरानी परीक्षा के साथ साथ एक नई भर्ती पर भी तैयारी चल रही है। इसी के साथ साथ दोस्तों lekhpal के लगभग 4000 पदों का अधियाचन UPSSSC के पास काफ़ी समय से पड़ा हुआ है और जैसे ही पिछली भर्ती की परीक्षा करा ली जाएगी, ये भर्ती की प्रक्रिया आगे बढ़ेगी, एक और lekhpal की भर्ती देखने को मिलेगी। और PET 2022 के रिजल्ट के बाद ही अब ये भर्तियां निकलेंगी। तो 4000 पदों पर lekhpal भर्ती भी होनी है। तो आप लोग दोस्तों अपनी तैयारी बिल्कुल तेज़ कर दीजिए। यदि आप इस बार के lekhpal के लिए शॉर्टलिस्टेड नहीं हो पाएँ तो इस बार पेट में आप अच्छा स्कोर करिए, मेहनत से पढ़ाई करिए, क्योंकि बहुत सारे छात्र पिछली बार पेट का एग्ज़ाम ही नहीं दिए या फिर लास्ट समय में वो आवेदन ही नहीं कर पाए थे, वेबसाइट में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई थी और पहली बार एग्ज़ाम हुआ था पेट का तो उन्होंने अच्छा परफॉर्म भी नहीं किया। तो पिछला पेपर उठाइए, उसका पैटर्न समझिए, नया सिलेबस आ गया है उसको देखिए और अपनी तैयारी को शुरू कर दीजिए और मैक्सिमम स्कोर करने की कोशिश करिए पेट में, ताकि जो भी भर्तियां आएँ UPSSSC द्वारा आप सब में बैठ सकें। तो देख सकते हैं lekhpal भर्ती के संबंध में भी अपडेट निकल कर आ रही है। और ये जो न्यूज़ की कटिंग है ये कोई ऐसी वैसी कटिंग नहीं है, आप यहाँ पर देख सकते हैं गवर्नमेंट ऑफ यूपी ने इसे ट्वीट किया था, तो इसमें दोस्तों दम है। और ये कब की न्यूज़ है ये भी आप यहाँ पर देख लीजिए, 2 मई 2022, तो बहुत ज़्यादा पुराना न्यूज़ नहीं है।
चार हज़ार पदों पर भर्ती lekhpal की निकलेगी, ये आप मानकर चलें। इसी के साथ साथ दोस्तों जूनियर असिस्टेंट की एक भर्ती निकलनी है, इसकी भी सारी तैयारियां पूरी हो चुकी हैं और एक बहुप्रतीक्षित भर्ती है लोअर की। आठ सौ पदों का अधियाचन काफ़ी पहले प्राप्त हुआ था UPSSSC को, इस समय बारह सौ से अधिक अधियाचन UPSSSC के पास आ गए हैं लोअर के लिए और एक बहुत अच्छा पद होता है, इसमें बहुत अच्छे खासे पद होते हैं और ये भर्ती भी इस साल के अंत तक देखने को मिल सकती है या फिर अगले साल के शुरुआत में, लेकिन PET 2022 के आधार पर ही लोअर की भर्ती कराई जाएगी, तो आप इसके लिए भी लग जाइएगा। बाकी और भी भर्तियां हैं जैसे कि लिपिक की भर्ती, बाबुओं की भर्ती, अलग अलग विभागों में स्टेनो की भर्ती, ये सारी भर्तियां आगे आने वाले समय में देखने को मिलेंगी। अधियाचन तो काफ़ी ज़्यादा प्राप्त हुआ है UPSSSC के पास, अब देखना होगा किन किन भर्तियों का विज्ञापन ये निकालते हैं और कब तक निकालते हैं। साथ ही साथ एक और न्यूज़ है जल निगम से। जल निगम में भी चौदह सौ नवासी पदों पर भर्ती देखने को जल्द मिल सकती है। तो ये था दोस्तों आज की वीडियो में सभी महत्वपूर्ण अपडेट। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको इसी तरह की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.